Hey guys and welcome back to your channel Genius Guru. तो गाइस रिसेंटली एक वीडियो अपलोड किया था जिसमें मैंने बताया था आप अपने हैंड रिटन जो notes आप क्रिएट करते हो वो कैसे ऑनलाइन सेल करके और रेवेन्यू जो है जनरेट कर सकते हैं। सो बेसिकली इस वीडियो को अपलोड करने के बाद मेरे पास इंस्टा पे एंड कमेंट बॉक्स में भी लोगों ने कमेंट करके पूछा कि वो notes कहाँ से लाएँ, कौन सी वेबसाइट से लाएँ। तो मैं मैं आपको के रिगार्डिंग हाईली रिकमेंड कर दूं दोस्तों। देखिए कोई सा भी प्लेटफॉर्म हो, जब तक हम अपना हंड्रेड परसेंट उसमें नहीं देंगे वहां से रेवेन्यू जनरेट करना काफ़ी मुश्किल हो जाता है। बट फिर भी एक तरीका मैंने निकाल लिया है जिसके हेल्प से आप बस कॉपी पेस्ट करके अपने खुद के notes क्रिएट करके इस वाली वेबसाइट पे अपलोड कर सकते हो। एंड गाइस सबसे अच्छी बात तो ये है कि इस वाली वेबसाइट का पे आउट बहुत ज़्यादा है, मतलब टेन डॉलर पर डॉक्यूमेंट्स, ठीक है। तो एक और वेबसाइट थी जिसका नाम है नोट्स एंड। तो गाइस इस पे हमें काफ़ी कम अमाउंट देखने को मिलता है, हालांकि इस पे भी वही है, इस पे भी डॉक्यूमेंट्स अपलोड करके सेल किए जाते हैं। बट जो मैं ट्रिक बताने वाला हूँ वो बेहद यूजफुल है। आप यहाँ से notes कॉपी करके अपना कुछ उसमें इंक्लूड करके, देखिए दोस्तों कहते नहीं है कि आप किसी का कॉपी करो तो वो भी स्मार्ट तरीके से आपका लगना चाहिए, ठीक है। So guys without wasting any more time video को करते हैं स्टार्ट फटाफट से। और दोस्तों अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज यार सब्सक्राइब कर देना, because आप लोगों ने इस चैनल पे daily unique and useful content मिलते रहेंगे, मतलब कहीं ना कहीं आपको अर्निंग रिलेटेड, ठीक है। तो चलिए फटाफट से ट्रिक जान लेते हो। तो डिस्क्रिप्शन में एक वेबसाइट होगी, एक नहीं सॉरी दो वेबसाइट होंगी। पहली वेबसाइट तो आपको मिल जाएगी नोट्स जैन की एंड सेकंड होगी स्टडीपुल डॉट कॉम, जो कि मैंने कल बता ही दिया था। अगर आपने ये वाली वीडियो अभी तक नहीं देखी है तो प्लीज़ जाके विजिट करें, तब आपको ये वाली वीडियो देखना है, क्योंकि आप लोगों ने भी अर्निंग करनी है, ठीक है। तो फटाफट से आप लोगों ने जब यहाँ पे आ जाओगे डैशबोर्ड पे, और आप चाहो तो यहाँ से भी अर्निंग कर सकते हो लॉगिन करके, तो उसका मेथड मैं आ, आगे आपको बता दूंगा। तो सिंपली आप लोगों ने डैशबोर्ड पे ही सिंपल से आके एंड स्क्रॉल करके नीचे जाना है। तो हम यहाँ से रैंडमली कोई एक निश सिलेक्ट कर ले रहे हैं, लाइक इंजीनियर एंड टेक की, ठीक है। तो सिंपली मैं इस पर क्लिक करूंगा एंड then यहाँ पे हमें थोड़ा सा प्रोसेस होगा गाइस। बेसिकली दोस्तों हमें जो भी चीज़ कॉपी करना है यहाँ से वो बड़ी स्मार्ट तरीके से कॉपी करना है, मतलब लगना चाहिए कि आपका है। सो गाइस फर्स्टली मैं आपको यहाँ पे बता दूं, यहाँ पे मैंने काफ़ी डॉक्यूमेंट्स अपलोड कर चुका हूँ और अप्रूव्ड भी हो जाते हैं, बट आपको स्मार्ट तरीके से कॉपी पेस्ट करना है, ठीक है। तो आप लोगों ने क्या करना है, यहाँ पे आके एंड ये वाला कुछ पेज खुलेगा। अब आप लोगों ने यहाँ से रैंडम सा मैं कोई एक notes जो है सिलेक्ट कर लेता हूँ। गाइस मेक श्योर आप लोगों ने वही नोट सेलेक्ट करना है जो कि पेन से लिखा हो, ठीक है। और जो कंप्यूटराइज्ड टाइप हुआ है, I mean जिसने डिजिटल तरीके से बनाया है, उसका हम कॉपी करने में थोड़ा मुश्किल होगा, तो मैं आपको अभी बता दूंगा। तो आप लोगों ने यहाँ पे सिंपली ये जो है पेन का है रैंडम सा हम सिलेक्ट करके इसे व्यू डिटेल्स पे क्लिक कर लेते हैं, ठीक है।
Then after guys आप लोगों को वर्ड तो अच्छे से आता होगा, माइक्रोसॉफ्ट ऑफिस वर्ड, तो दोस्तों वहीं पे हम ये काम करने वाले हैं। तो आप अब थोड़ा सा समझ चुके होंगे। और देखिए यहाँ पे इस वेबसाइट का पे आउट उस वेबसाइट के अकॉर्डिंग काफ़ी कम है, ठीक है। जैसे कि आप यहाँ पे देख पा रहे हैं पर डॉक्यूमेंट यहाँ पे ओनली फिफ्टीन रुपीज़ है और वहाँ पे अगर आपका सब कुछ अच्छा रहता है तो दस डॉलर आपको मिलेंगे। सो, अब हमारा ये ओपन हो चुका है। अब आप लोगों ने क्या करना है, फर्स्टली आप लोगों ने थोड़ा सा जूम करना है एंड यहाँ से पहले तो देख लेना है क्वेश्चन कितना है। सिंपली आप लोगों ने यहाँ पे अच्छे से गाइस क्वेश्चन को कॉपी कर लेना है, ठीक है। सिंपली आप लोगों ने अपना वर्ड पैड ओपन कर लेना है एंड then यहाँ पे आपको वही question as it is paste कर देना है, ठीक है। अब बात आती है यहाँ पे कस्टमाइजेशन की। आप लोगों ने यहाँ पे इसे अच्छे से कस्टमाइज करना है जो कि ये बिल्कुल आपका लगे एंड यूनिक लगे। तो हम सबसे पहले तो क्या करेंगे गाइस, यहाँ से हम इसे थोड़ा सा आगे कस्टमाइज कर देंगे। तो हम जल्दी जल्दी से इसे कस्टमाइज कर देना है और इसे एक यूनिक फॉन्ट देंगे ट्वेल्व या यहाँ से कोई एक रैंडम सा, ठीक है। जैसे सिक्सटीन है तो पूरा सिक्सटीन पे ही पूरा पेज पे चलना चाहिए। तो हम यहाँ पे लिख देते हैं क्वेश्चन नंबर वन, ठीक है। एंड सिंपल से थोड़ा सा हम यहाँ पे एंटर मारेंगे और दोस्तों यहाँ से हमें ये वाला रोलर पकड़ के दोस्तों यहाँ पे इसकी कस्टमाइजेशन गाइस आपको अच्छे से करनी है। मतलब ये पूरा ऐसा लगना चाहिए कि आपने बहुत अच्छे से मेहनत करके ये बनाया है, ठीक है। एंड then guys यहाँ से एंटर हिट करेंगे और चलते हैं हम अपने सेकंड की तरफ। सो गाइस पेस्ट करने के बाद आप लोगों ने कुछ इस तरीके से कस्टमाइज कर देना है। लाइक यहाँ से ए सेक्शन में हमारा एक पॉइंट ये आ गया एंड बी में ये आ गया। आप यहाँ पे गौर से देखोगे गाइस तो ए हमारा यहाँ तक है एंड बी हमारा यहाँ तक है फंक्शन तक, ठीक है। अब यहाँ से हमारा होता है आंसर स्टार। तो सिंपली हम पूरा इस आंसर को एंड एक पेज तक गाइस आपको एक चीज़ और ध्यान रखना है, यहाँ पे आपको बिल्कुल क्लियर से देना। जैसे यहाँ पे इन्होंने अच्छे से इतना डिफाइन किया, आपको सिंपली ये कॉपी करके इतना यहाँ पे आंसर लिख के पेस्ट कर देना है। लाइक मैं यहाँ पे लिख देता हूँ answer and guys as it is वो वहाँ पे पेस्ट कर देना। आप ना आप लोगों ने क्या करना है, सेम यही कस्टमाइजेशन के लिए सिंपली यहाँ पे क्लिक करना है एंड आप लोगों ने फॉर्मेट पेंटर पे क्लिक करना है। उसके बाद आपको ये यहाँ से सिलेक्ट कर देना है जितना हमें कस्टमाइज करना है, तो ये ऑटोमेटिकली उतना ही फॉन्ट ले लेगा। यहाँ पे क्लिक करके सिंपली आपको एक टैब दे देना है, ठीक है। एंड टैब एंड स्पेस से इसे कस्टमाइज कर देना है। सिंपली आप लोगों ने यही चीज़ यहाँ पे करनी है। बिल्कुल जो व्यूअर है उसे समझ में आना चाहिए कि भाई यहाँ पे क्या है, किसका आंसर क्या है, ठीक है। अब फिर से हम वहीं पे चलते हैं दोस्तों। थोड़ा बहुत तो आपको अपना यूनिकनेस लगाना पड़ेगा, अपना हंड्रेड परसेंट थोड़ा तो देना पड़ेगा। और गाइस मैं ओनली आपको ये डेमो दे रहा हूँ, आप यहाँ से कोई सिंपल सा रैंडम सा अच्छे से चूज करके जिसमें लैंग्वेज अच्छी हो, जिसमें साफ हो, मैंने ये रैंडमली चूज किया है बस जस्ट आपको दिखाने के लिए। अब हम सिंपल से यहाँ से और ये यहाँ से इतना कॉपी कर लेंगे गाइस यहाँ तक, ठीक है। तो सिंपल ये कॉपी करके और मेक श्योर गाइस जो इसमें से कुछ चीज़ें छूट रही हैं आप लोगों ने वो भी यहाँ से कर लेनी है। और एक तरीका इसका और है गाइस, नोट पैड आपको यहाँ पे ओपन कर लेना है। नोट पैड अगर आपकी टाइपिंग स्किल अच्छी है तो सिंपली आपको वही चीज़ें यहाँ से टाइप कर लेनी है, ठीक है। जैसे कि ये जो भी है ये यहाँ से टाइप कर लेनी है और वह यहाँ से कॉपी करके गाइस आप लोगों ने ये ले जाना है नो वर्ड पैड पे। तो वहाँ से आपका ये जो एन हमारा सिलेक्शन में छूट रहा है ये वाला, सॉरी ये वाला गाइस, तो ये वहाँ से लीव नहीं होगा। तो आप लोगों ने यहाँ पे अभी मैं आपको शॉर्ट तरीका ओनली बता दे रहा हूँ, और गाइस करना आपको बहुत अच्छे से है ये, क्योंकि हम कॉपी कर रहे हैं एक एक वर्ड, ठीक है। तो सिंपल से हमने ये कॉपी कर लिया एंड then यहाँ से एंटर करके हम फिर से वही एज it is paste कर देंगे। और ये जो हमारा ये फॉन्ट साइज जो मिसमैच हो जाता है, सिंपली आप लोगों ने बीच में यहाँ पे कहीं पे कर्सर रखे एंड फॉर्मेट पेंटर पे क्लिक करके आपको सिंपली ये हाईलाइट कर देना और ये भी सही से कस्टमाइज कर देना है कुछ इस तरीके से, ठीक है। तो इस तरीके से ये पूरा बनता जाएगा बनता जाएगा। और गाइस ये पूरा आपको ऐसे ही टाइप कर देना है एज it is पूरा। ये देखिए यहाँ पे हमारा सेकंड बी वाले सेक्शन का आंसर स्टार्ट है एंड यहाँ से यहाँ से पूरा बी तक है, ये पूरा हमारा ख़त्म यहाँ से यहाँ तक, ठीक है। तो आप सेम टू सेम इसी तरीके का कर ले कर लोगे गाइस। और मेक श्योर आप लोगों ने यहाँ पे, जैसे कि हमें यहाँ पे समझ आ रहा है कि यहाँ पे इतना ये वहाँ से आपको पैराग्राफ इतना देना है यहाँ से, ठीक है। In this case it is, तो यहाँ से हम देख लेंगे in this case it is, तो यहाँ पे हमें ये पैराग्राफ बना देना है, ठीक है। यहाँ पे इतना ये सिलेक्ट करके इसे थोड़ा सा आगे करके एंड यहाँ से इसे थोड़ा सा पीछे कर देंगे। तो ऐसे करके गाइस आपको कस्टमाइज करना है वहाँ से देख देख के। सो जब आप पूरा ऐसे ही टाइप कर लोगे तो आप लोगों ने सिंपली क्या करना है, कंट्रोल पी, ठीक है, जहाँ पे हम प्रिंट वाला कमांड देते हैं कंट्रोल पी, वहाँ पे आपको सिंपली वही प्रेस करना है। एंड then यहाँ पे आप लोगों ने यहाँ पे पीडीएफ सेलेक्ट करना है गाइस यहाँ से, ठीक है। आप लोगों ने यहाँ पे पीडीएफ का ऑप्शन जरूर होगा, हर एक किसी में होगा। तो यहाँ पे माइक्रोसॉफ्ट पीडीएफ सेलेक्ट करके एंड then आपको ओके कर लेना। ओके करने के बाद यहाँ पे मैं इसे नाम देता हूँ गाइस नोट्स टू, ठीक है। सिंपली मैं इसे सेव कर देता हूँ। सेव करने के बाद हम चलते हैं अपने स्टडी पूल वेबसाइट पर, ठीक है। तो मैं अपने यहाँ पे दूसरे अकाउंट से गाइस लॉगिन हो लेता हूँ। सिंपली मैं इसे लॉग आउट करके guys as you can see मैं यहाँ पे अपने दूसरे अकाउंट से लॉगिन हो गया हूँ। और आप लोगों ने अब करना है सेल डॉक्यूमेंट्स पे क्लिक, ठीक है। सेल डॉक्यूमेंट्स पे क्लिक करके आप लोगों ने सिंपली वही डॉक्यूमेंट्स वहाँ से अपलोड कर देना, ठीक है। इसमें भी मैंने एक डॉक्यूमेंट्स अपलोड कर रखा है जो कि प्रोसेसिंग में, और सिंपली आप लोगों ने यहाँ पे अपलोड फाइल पे क्लिक करना है एंड then आप लोगों ने यहाँ पे अपना वो सेकंड वाला जो notes हमने अभी अभी क्रिएट किया था वो आपको सिलेक्ट सिंपली कर देना है। एंड यहाँ पे हमें थोड़ा सा टाइम लेगा। सिंपली ये हो गया अपलोड। जो भी आप डॉक्यूमेंट्स यहाँ पे अपलोड करोगे वो टू आवर्स से लेके फोर्टी एट आवर्स तक अप्रूव्ड में टाइम लगने का पीरियड है यहाँ पे, ठीक है। तो आप सिंपली इस तरीके से अगर आप अच्छे से पूरा कर पाए तो दोस्तों काफ़ी अच्छी खासी अर्निंग यहाँ से रेवेन्यू आप जनरेट कर सकते हो।
तो नेक्स्ट वीडियो किस टॉपिक पे होनी चाहिए या इससे रिलेटेड आपको कोई और क्वेरी है तो दोस्तों हमें ज़रूर सजेस्ट करें। और ये ट्रिक जो मैंने अभी आपको बताई है, पहले तो मैं आपको मेक श्योर दोस्तों आपके पास ही इतने जो स्टूडेंट्स हैं उनके पास ही इतने notes होंगे, तो सबसे पहले तो उन्हें अपलोड करें, उसके बाद ये वाला मेथड जो है वो यूज़ करें। एंड पेड फॉर आर्टिकल्स पर गाइस काम करना बंद ना करें, because कुछ इशू हर एक प्लेटफॉर्म में हो जाते हैं, बग वगैरह हर एक प्लेटफॉर्म में हो जाते हैं, because मेरी अर्निंग भी वहाँ से थोड़ी स्लो हो गई थी, that's why मैंने गाइस वीडियो से रिलेटेड बनाई थी। बट दोस्तों मैंने ये नहीं कहा कि आप लोग वहाँ पे काम करना छोड़ दो, प्लीज़ उस पर लगे रहो, क्योंकि कोई सा भी प्लेटफॉर्म जल्दी हमें रिजल्ट नहीं देता और सारे प्लेटफॉर्म पे कभी कभी बग चलते रहते हैं, तो उसकी टेंशन लेने वाली बात नहीं है। तो ऐसे ही गाइस इस चैनल पर वीडियोस आपको मिलती रहेंगी और अपना टॉपिक हमें जरूर सजेस्ट करें। तो दोस्तों मिलते हैं आपको नेक्स्ट वीडियो में आपके किसी इंटरेस्टिंग टॉपिक के साथ, तब तक के लिए गाइस जय हिंद एंड बाय बाय। और हाँ दोस्तों, खुश रहो और खुशियाँ बांटते रहो।